हेलो दोस्तों आज जो है आपको 48 भोली रिक्सा बैट्री चारजर को रिवाइंड निक कैसे करते हैं और दिखाने वाले हैं तो चलिए इसको रिवाइंड निक करते हैं और देखते हैं क्या जाले हैं जो प्रफ्ट उस्तों इस जाले लिए ख्रॉड़ इस और बड्रॉड़ तर तर दो कि वर्ट तर उल्हवाईं तो मुझ तो मुझ तो तो सुनरेज एंग जो जो थाइंड तो मुझ तो सुनरे इस through the wastelands, through the highways and on and on we'll go on and on we'll go finding life along the way melodies we haven't played no, I don't want no rest echoing around these walls fighting to create a song I don't wanna miss a beat and on and on we'll go through the wastelands, through the highways till my shadow turns to sun rays and on and on we'll go through the wastelands, through the highways and on and on we'll go through the wastelands, through the wastelands and on and on we'll go तोटल छे लूप निकले गी अभी हां से स्टार्ट करके 22 बाइस टन पर एक लूप छोड़ते जाएंगे तो टार ये इस नमबर एक टब उसे डिवाइन के हुआ है जैसे को बोच सकते हैं अभी स्टार्ट करेंगा यहां से रिवाइन करना अगली ची लूप रहेगी वह पाइस टन पर निकले गी अगली ची लूप रहेगी वह पाइस टन पर निकले गी तो पाइस टन जो है कम्पिलिक हो गया है लूप निकालेंगे देखिये इक लाप रखर करके निकला है कि अगया है ऐसे करके घुमाने से क्या होता है उपतार लपटते हैं तो उखरता नहीं है कि देखे पाइप के बीच में से छोटा से कट मर रहा है दो नंबर का सिल्पिंग पाजाए दूसरा लूप जैसे कम्पिलिक हो गया है कि अगया है कि स्टार को दबाने का मतलब यह होता है कि लगाते टाइम जब यह उखर करना आ जाए इसलिए इसको दबाना पड़ता है कि तो दूसरी लूप जहां कम्प्लीट हो गई है और भी चार लूप निकलेगी तो कम्प्लीट होने के बाद आपको दिखाते हैं कि तो यह जो है इस ट्रांसफोर्मर का डाटा है इसमें सब कुछ लिखा गया है तार नंबर कितना टेंद देने पर इसमें लिखा गया है तो आप स्क्रीन सॉट कर लीजिए या फिर कुछी कुछ चीज में लिख लीजिए आपका काम आएगा तो देखिए यह कंप्लीट हो चुगा है तो आखरी लूप है देखिए यह कंप्लीट हो गया है कितनी अच्छी तरीके से रिभाणिंग किया गया है विसके लिए डीसी सप्लाई निकालेंगे तो यहाँ पे बारव भूल डीसी सप्लाई निकाल रहा है फैन चलाने के लिए छोटा कूलर फैल 26 नंबर तार से तेईस टन लपटेंगे तो अब जो है मोटी तार का भी लपेटना शुरू कर दिया है तो चलिए इसको लपेट लेते हैं इसका टन जो है ओ तो 88 टन है तो चलिए इसको लपेट लेते हैं हुआ है हुआ है का लेड़ऊ का लेड़ बाज़ निए अिर शवार, है जिस तो में फिस दिए हुआ है का लेड़व का लेड़ कर अब। झाल चुर्ण को bleibt पुर्ब एफल आगानल दॉकाँ जासके देख सकते हैं मोटिवार से इसको कम्पलीट रिवाइनी कर दिये है उडिये और जाने वायर की नमबर जहां चौदा नमबर एलमुनियम वायर है और यह है उनिस नमबर की है जाओ फैल के लिए निकले है वो चब्दिस नमबर की है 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 कि अग दूगी है जाएगा नहाएगा है